तो दोस्तों आज है ट्वेंटी थर्ड नवंबर 2023, बात करेंगे इस Video पे कुछ इंपॉर्टेंट आईपीओस के बारे में जो कि आज बाजार पे ओपन था। चलिए देख लेते हैं ये सारे आईपीओस आज डे एंड पे कितना गुना सब्सक्रिप्शन देखने को मिला, साथ में ग्रे मार्केट प्रीमियम यानी GMP कितना चल रहा है ये सारे आईपीओस में, और कौन से ipo आपको अप्लाई करना चाहिए यानी लॉन्ग टर्म में आपको बेनिफिट दे सकते हैं या लिस्टिंग गेन में आपको बेनिफिट दे सकता है। आइए ये सारे टॉपिक इस Video में चर्चा करेंगे। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज Video को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। शुरुआत करेंगे एक मेन लाइन सरकारी कंपनी के ipo जिसका नाम है IREDA IPO। आज से एक दिन पहले बाजार पे ओपन हुआ था और आज इसमें अप्लाई करने का डे थ्री यानी फाइनल डे था। और यहाँ पे जो अपडेट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये बेसिकली ipo में अप्लाई करने का जो टाइमिंग होता है वो खत्म हो जाने के बाद का एकदम लेटेस्ट अपडेट है। आइए अब देख लेते हैं एक एक करके आईपीओस का नाम, साथ में सब्सक्रिप्शन स्टेटस। तो दोस्तों IREDA IPO आज डे थ्री के एंड में काफी बढ़िया रिस्पांस मिला, खास करके क्यूआईबी कैटेगरी में। कल तक हमने देखा था लगभग दो से ढाई गुना ही था, जो कि आज की रेट में बढ़ते बढ़ते 104 गुना क्रॉस कर चुका है, 104.57 टाइम्स आज डे थ्री के एंड में final subscription status QIB category में। एनआई कैटेगरी की बात करें आज डे थ्री के एंड में 24 गुना क्रॉस कर चुका है, 24.16 टाइम्स दोस्तों सब्सक्रिप्शन हुआ है आज डे थ्री के एंड पे। साथ में रिटेल कैटेगरी भी भाई साहब पीछे नहीं है, रिटेल इन्वेस्टर्स ने भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया, अ, रिस्पांस दिखाया। 7.73 टाइम्स आज डे थ्री के एंड में सब्सक्रिप्शन देखने को मिला। रिटेल इन्वेस्टर्स की कैटेगरी में एम्प्लॉय कैटेगरी भी रखा गया था जिसमें 9.80 टाइम्स हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिला। और ये सारे कैटेगरी मतलब ये चार कैटेगरी एक साथ कैलकुलेट करने के बाद आज डे थ्री के एंड में जो फाइनल, अ, सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखने को मिला IREDA IPO में टोटल 38 गुना से भी ज़्यादा 38.80 टाइम्स, यानी ओवरऑल बात करें काफ़ी बढ़िया रिस्पांस मिला। जैसे कि आप देख सकते हो डे वन पे सिर्फ और सिर्फ 1.98 टाइम सब्सक्रिप्शन हुआ था, मतलब पहले दिन ऑलमोस्ट दुगना के आसपास। तीस, अ, दूसरे दिन अगर हम बात करें ऑलमोस्ट साढ़े चार गुना क्रॉस कर गया था। आज अगर हम बात करें फाइनली पे लगभग साढ़े अड़तीस गुना के ऊपर सब्सक्रिप्शन देखने को मिला। नेक्स्ट हम बात करेंगे most awaited IPO Tata technology, जो कि आज इसमें अप्लाई करने का डे टू था यानी सेकेंड डे। आइए देख लेते हैं कि आज डे टू के एंड में कैसा रिस्पांस मिला और क्या आपको अगर आपने अप्लाई नहीं किया अभी तक क्या आपको फाइनल डे पे यानी कल अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो देखिए सबसे पहली बात क्यूआईबी कैटेगरी में आज डे टू में ही लिटरली सबको शॉक्ड कर दिया, क्योंकि अक्सर हमने देखा कि क्यूआईबी कैटेगरी के जो इन्वेस्टर्स होते हैं डे वन या डे टू को उतना ज़्यादा अप्लाई नहीं करते, इग्नोर करते हैं। डे थ्री में फाइनल अप्लाई होता है, जैसे कि आपने IREDA IPO में देखा। बट tata technology ipo इसका क्रेज इतना ज़्यादा है, इतना हाइप ज़्यादा है कि डे टू में ही दोस्तों साढ़े आठ गुना क्रॉस कर चुका है क्यूआईबी कैटेगरी की इन्वेस्टर्स की। आप देख ही सकते हो। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की बात करें 31 टाइम्स के ऊपर दोस्तों क्रॉस कर चुका है, 31.18 टाइम्स आज डे टू में, इंप्रेसिव।
नेक्स्ट अगर हम बात करें रिटेल कैटेगरी दोस्तों, भाई साहब फुल जोश में लग रहा है इस मामले में। डे टू में साढ़े ग्यारह गुना क्रॉस कर चुका है, इलेवन पॉइंट फाइव फोर टाइम्स। अब ये मत सोचना कि ये कोई छोटे कंपनी है, मतलब ये छोटे ipo नहीं, इसका जो ipo का साइज भी बहुत ज़्यादा है। उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए साढ़े ग्यारह गुना दोस्तों बहुत बड़ी बात है रिटेल कैटेगरी में। एम्प्लॉय कैटेगरी भी रखा गया था इसमें, जिसमें लगभग ढाई गुना के आसपास 2.46 टाइम सब्सक्रिप्शन देखने को मिला आज डे टू के में। अदर्स कैटेगरी मतलब बहुत लोग कल मुझे पूछ रहा था कि सर शेयर होल्डर कैटेगरी क्या अपडेट है, तो देखिए शेयर होल्डर की कैटेगरी भी आ चुका है फिलहाल आज की डेट पे 20.45 टाइम्स दोस्तों हमें अदर्स कैटेगरी यानी शेयर होल्डर कैटेगरी में भी देखने को मिला। तो डे टू के में दोस्तों खतरनाक रिस्पॉन्स मिला आपके टाटा टेक्नोलॉजी ipo को 15.08 टाइम्स यानी 15 गुना दोस्तों दो दिन पे मतलब पहुंच चुका है, जो कि कल तक हमने देखा था। ये देखिए टोटल हुआ था 6.34 टाइम, जिसमें क्यूआईबी कैटेगरी चार गुना था, आज बढ़ के साढ़े आठ गुना हो चुका है। एनआई कैटेगरी साढ़े ग्यारह बारह गुना के आसपास था, जो कि आज लगभग तीन गुना हो चुका है। रिटेल कैटेगरी में आप देख सकते हो छह गुना था, आज लगभग दुगना हो चुका है। एम्प्लॉय कैटेगरी में भी भारी मात्रा में अप्लाई हुआ, इवन अदर्स कैटेगरी में भी आज लगभग फोर टाइम्स के ऊपर हमें जंप देखने को मिला। तो रेस्पॉन्स दोस्तों काफ़ी तगड़ा मिला यहाँ पे tata technology ipo को। नेक्स्ट अगर हम बात करें गांधार ऑयल रिफाइनरी इंडिया, ये भी दोस्तों पीछे नहीं है, इसमें भी काफ़ी सॉलिड रिस्पॉन्स मिला है। ऑब्वियसली देखिए कंपनी अगर अच्छा काम करेगा, कंपनी के बैलेंस शीट पॉजिटिव रहेगा, हेल्थी ग्रोथ रहेगा, तो ऑब्वियसली देखिए रिस्पॉन्स तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो आज डे टू में भी लिटरली टाटा टेक्नोलॉजी जैसे आईरेडा जैसे बड़े बड़े ipo होने के बावजूद भी तीन गुनों के ऊपर सब्सक्रिप्शन लिटरली इंप्रेस कर दिया मार्केट को, ठीक है। 3.14 टाइम्स हमें डे टू पे ही सब्सक्रिप्शन देखने को मिल गया, वो भी इतना स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिटर होने के बावजूद भी। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स आप देख ही सकते हो कि आज डे टू में एनआई कैटेगरी में 27 टाइम्स के ऊपर सब्सक्रिप्शन हो चुका है, 27.23 टाइम्स, ग्रेट। नेक्स्ट अगर हम बात करें रिटेल कैटेगरी, भाई साहब यहाँ पे एकदम छप्पर फाड़ के अप्लाई किया, 18.20 टाइम्स के आसपास हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिला गांधार ऑयल रिफाइनरी ipo में। और जो टोटल ओवरऑल बात करिए सारे कैटेगरी को एक साथ कैलकुलेट करने के बाद आज डे टू में ही 15 गुना क्रॉस कर चुका है, 15 गुना आज डे टू में 15.83 टाइम्स, काफ़ी इंप्रेसिव। कल डे वन की बात करें सिर्फ और सिर्फ 5.78 टाइम्स सब्सक्रिप्शन हुआ था, आज देखिए लिटरली ढाई से तीन गुना क्रॉस कर चुका है। मतलब डे वन और डे टू अगर हम कंपेयर करें हर एक कैटेगरी में, देखिए क्यूआईबी हो या एनआई हो, चाहे रिटेल कैटेगरी की बात करो, तो काफ़ी इंप्रेसिव हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिला गांधार ऑयल रिफाइनरी ipo में। नेक्स्ट अगर हम बात करें फेड बैंक, मतलब जो फेडरल बैंक है उसका जो subsidiary company Fed bank financial service, ये ipo भी सेम टू सेम ये सारे ipo के साथ ओपन हुआ था। आज भी इसमें अप्लाई करने का डे टू था, बट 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 ये बेचारा बीच में दब गया। मतलब मेरा कहने का मतलब यह है कि इतने सारे बड़े ipo इतना अच्छा रिस्पांस मिल रहा है भाई साहब, यहाँ पे थोड़ा बहुत चूक हो गया, मतलब जो इन्वेस्टर्स उतना ज़्यादा अप्लाई नहीं कर रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो आज इसका डे टू था, उसके बावजूद भी फुल्ली सब्सक्राइब नहीं हुआ। क्यूआईबी कैटेगरी में सिर्फ और सिर्फ 0.56 टाइम्स ही सब्सक्रिप्शन देखने को मिला, मतलब छप्पन परसेंट। एनआई कैटेगरी की बात करें सिर्फ और सिर्फ 0.54 टाइम्स ही सब्सक्रिप्शन देखने को मिला आज डे टू के एंड पे।
रिटेल इन्वेस्टर्स की कैटेगरी में कुछ भी मतलब आप बोल सकते हो कि थोड़ा बहुत कष्ट करके फुल्ली हो गया, फुल्ली सब्सक्राइब हो चुका है 1.30 टाइम्स आज डे टू के एंड पे, बट कल तक हमने देखा तो फुल नहीं हुआ था। एम्प्लॉय कैटेगरी की बात करें सिर्फ और सिर्फ 0.79 टाइम्स ही सब्सक्रिप्शन देखने को मिला और जो टोटल डे टू के एंड में इसमें सब्सक्रिप्शन हुआ है 0.92 टाइम्स, यानी बहुत ही कम हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिला दोस्तों इस एनबीएफसी सेक्टर की ipo में। जैसे कि आप देख सकते हो कल तक इसका तो, अ, सब रेस्पॉन्स और भी कम था, 0.39 टाइम्स था, फिर भी आज थोड़ा बहुत हमें इंक्रीज देखने को मिला, फिर भी फुल्ली सब्सक्रिप्शन आज डे टू के एंड में भी देखने को फिलहाल नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आखिरी ipo हमारे लिस्ट में, उसके बाद हम GMP पे चलेंगे, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको Video भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ Video को लाइक करना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर रखना। कल भी इसके ऊपर अपडेट मैं आपको दे दूंगा सेम टाइम पे। अच्छा, फ्लेयर राइटिंग ipo ये भी एक मेनलैंड ipo है जिसमें आज एक डिसेंट टाइप का रिस्पॉन्स मिला डे टू के एंड में, जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर। क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स यानी क्यूआईबी कैटेगरी में आज डे टू के एंड में ऑलमोस्ट डेढ़ गुना से थोड़ा कम 1.43 टाइम सब्सक्रिप्शन देखने को मिला। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की कैटेगरी की बात करें लगभग 10.61 टाइम्स हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिला। उसके बाद रिटेल इन्वेस्टर्स की कैटेगरी की बात करें साढ़े सात गुनों के ऊपर यहाँ पे काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला रिटेल कैटेगरी में 7.57 टाइम्स, और ये तीनों कैटेगरी एक साथ कैलकुलेट करने के बाद आज डे टू के एंड में, अ, फ्लेयर राइटिंग ipo में 6.47 टाइम्स हमें सब्सक्रिप्शन देखने को मिला। अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं ये सारे आईपीओस का ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना चल रहा है आज, ये अभी क्या टाइम हो रहा है मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कितने बजे का अपडेट है। तो ये देखिए, ये जो अपडेट आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, ये साढ़े पाँच बजे का एकदम लेटेस्ट गर्मा गर्म अपडेट है। और एक बार ये जो अपडेट अब यहाँ पे अपडेट होगा वो आएगा रात साढ़े आठ बजे। तो दोस्तों आप सभी को रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। साढ़े आठ बजे का जो GMP का अपडेट वो मैं आपको साढ़े नौ बजे वाली Video में दे दूंगा, ठीक है। तो देखिए एक एक करके प्रीमियम मैं आपको दिखाता हूँ। तो जो सारे कंपनी का फिलहाल इनएक्टिव है उसको हम इग्नोर करेंगे। दीपक केमटेक्स, इसका प्रीमियम देखिए पहुंच चुका है 15% पे। स्वास्तिक प्लासकॉम जो कि 8% के प्रीमियम चल रहा है। टाटा टेक्नोलॉजी भाई साहब हीरो 77 टाइम, सॉरी 77% के आसपास चल रहा है इसका प्रीमियम ग्रे मार्केट में, काफ़ी बढ़िया, काफ़ी बढ़िया। गांधार ऑयल रिफाइनरी ये भी भाई साहब पीछे नहीं है, 45% के आसपास प्रीमियम के साथ ट्रेड कर रहा है, काफ़ी, अ, स्ट्रॉन्ग प्रीमियम ग्रे मार्केट पे। फ्लेयर राइटिंग की बात करें एक डिसेंट प्रीमियम में चल रहा है ऑलमोस्ट 26.97 time, uh, percent, sorry. Rocking deal ये बेसिकली एक एस एम आई जो इसमें आज हमें देखा काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला, लगभग चौवन गुना क्रॉस कर चुका है, जिसका प्रीमियम चल रहा है आज लगभग 39.29% के आसपास। Federal bank financial, uh, service ipo इसमें बहुत ही कम, कल तक थोड़ा ज़्यादा था, मतलब साढ़े तीन परसेंट के आसपास था, फिलहाल आज डेढ़ परसेंट इससे भी नीचे पहुंच चुका है। IREDA की बात करें इसमें प्रीमियम चल रहा है लगभग 34% के आसपास, ठीक है। बाकी बात करें एरोहेड बहुत जल्दी बाजार पे लिस्ट होगा, साढ़े दस परसेंट की प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट पे। तो दोस्तों ये हो गया आपका GMP का अपडेट। अब सीधा पॉइंट पे चलते हैं कि कौन सी ipo में अप्लाई करना चाहिए। देखिए कल भी मैं आपको बोला था अगर आपको अप्लाई करना था तो जो लोग IREDA में अप्लाई किया अच्छी बात है। आगे अगर आपको कोई ipo में अप्लाई करना है ये चार में से मैं आपको बोलूंगा स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा। देखिए टाटा टेक्नोलॉजी में कर सकते हो, अगर लग गया तो अच्छी बात है, नहीं लगा तो लॉन्ग टर्म के लिए आप बाद में भी बाई कर सकते हो, ठीक है। तो टाटा टेक्नोलॉजी के अंदर मैं आपको बोलूँगा यहाँ पे मेरा अप्लाई करने का पूरा पूरा राय है। और उसके साथ साथ गांधार ऑयल, क्योंकि इसका प्रीमियम भी काफ़ी बढ़िया चल रहा है, मतलब लगभग फोर्टी फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास प्रीमियम चल रहा है लास्ट कुछ दिनों, तो कि बहुत ही इंप्रेसिव है। तो यहाँ पे भी मैं आपको बोलूँगा अप्लाई कर सकते हो। बाकी दोनों में आप चाहे तो इग्नोर कर सकते हो, मतलब फ्लेयर राइटिंग और आपका ये जो फेड बैंक का फेड फेड फाइनेंशियल सर्विस है, इसमें आप इग्नोर कर सकते हो। मेरे तरफ से ये आपको सजेशन रहेगा गांधार रिफाइंड ऑयल और उसके साथ साथ टाटा टेक्नोलॉजी आईपीओ में आप चाहते हो अप्लाई कर सकते हो। बाकी दोस्तों वीडियो में कुछ भी अच्छे बुरे लगे, कोई सवाल है प्लीज़ कमेंट करके बताना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।